या बनाने जा रहा हैं या फिर बनाने जा रहा है वेट हर चोक्लीट सेंब्विच के बनाने के लिए हमें चैले हैं तोमेटोस, फ्लाइसेज में काट लेने हैं, चिली फ्लेक्स, ये ओरिगेनो, ये चॉप्ट कैपसिकम, वन बाउल, ये कैरेट, ये कुकुम्बर, और ये कैबिच, और कैचप, तोमेटो सौस, चिली सौस, और बटर, तो अब इस बटर को हमें इस ब्रेट की स्लाइस में लगाना है, तो हमने इसमें बटर लगा लिया है, अब इसमें हम चिली सौस डालेंगे, हमने इस पे ये चिली सौस भी लगा लिया है, अब हम इसमें जो हमने कुकुम्बर को कट किया था स्लाइसेज में, इसको हम इसमें कि अ सब्सक्राइब कर दिया है तो अब यह स्सक्राइब है इस पर हम भटर और चीली सॉस लगाएंगे चीली लगा दिया है और हमारा फ्रस्ट लेयर हो गया है अब second layer के लिए हमें तो second layer पे लगाने, spread करने के लिए हमें चाहिए एक mixture मेओनीज का और cabbage, chopped carrot और capsicum का तब हम इससे spread कर देंगे और हमें इसमें mixed herbs और chili flakes भी add करना है तो अब यह जो हमारा mixture है, अब इसका हम इस पे लगा देंगे तो हमारा second layer भी ready हो चुका है यह देखिए वही mixture का इस वीडियो में बनाया था लिए हमीस, chopped capsicum, chopped cabbage और chopped carrots से अब थर्ड लियर के लिए हमें केचप को spread करना है तो हमने इस ब्रेट पे भी इस ब्रेट की slice पे और इस ब्रेट की slice पे भी ketchup add कर दिया है तो अब हम इस ब्रेट की slice पे tomatoes add करेंगे इस ब्रेट के slice में हमने काट दिया है तो हमने टोमाटो भी add कर दिया है अब इस ब्रेट कर दिंगे तो यह रहा हमारा ब्रेट चैन्विच तो अब हम बनाने वाले चोकलेट चैन्विच तो चोकलेट चैन्विच के लिए हमें चाहिए ब्रेट के slice से जिसके corner हमने काट किया है और यह हर्षी spread है और बहुत लोग के पास नहीं होता है तो वो लोग ले सकते हैं इस मलाई में बॉन विटा और मिल्क पाउडर तो हम लोग बनाते हैं पहले लेयर के लिए हम स्प्रेट करेंगे हर्षी spread करें सकते हैं तो आप जैसा चाहें बंट कर सकते हैं कैसा अज का हम इसका हम्हारा recipe कमेंस करके से जरूर बतायेगा और हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और अपने दोस्ते कर साथ शेर भी किजिएगए और हमारे हमारे